अभी Subscribe करें हमारे YouTube channel Ishwar TV को और देखिए वीडियोस सबसे पहले।
दुर्गा सप्तशती में मंत्र है, पत्नी मनोरमाम देही मनोव्रतानुसारणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। इस भगवती दुर्गा के मंत्र का आप पाठ करवाइए, जप करवाइए, या तो इस मंत्र का संपुट लगाकर संपूर्ण दुर्गा सप्तशती का पाठ आप नवचंडी के रूप में करवाइए। नवचंडी माने नौ दुर्गा सप्तशती के पाठ हो, दसवां पाठ जो है उससे हवन हो। इस प्रकार पत्नी मनोरमाम देही इस मंत्र का संपुट लगा करके दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। और यदि पाठ न करा सकें तो इस मंत्र का आप कम से कम इक्कीस हजार, इकतीस हजार किसी अच्छे विद्वान ब्राह्मण को बुला करके घर में जप करवाइए। विधि पूर्वक मधु, घृत मिश्रित शहद आदि मिश्रित जो है हवन सामग्री से आप हवन करिए। मधु और घृत मिश्रित हवन सामग्री से देवी जी का इसी मंत्र के द्वारा हवन करिए। निश्चित आपको शीघ्र ही सुयोग्य पत्नी मिल जाएगी। केवल पत्नी मिल जाएगी सो नहीं, पत्नी मनोरमाम देही, जो आपके मन के अनुरूप हो। पत्नी मनोरमाम देही मनोव्रतानुसारिणी, जो आपके मन के वृत्ति के अनुसार अनुगमन करने वाली हो। पत्नी कैसी हो कि सीए ही सीए पिए की गति जान निहारी, और मन मुदरी तब तुरत उतारी। पिए ही की सिए जान निहारी, मन मुदरी तब तुरत उतारी। राम जी के मन में संकोच हो रहा था गंगा पार होने के बाद, मैंने केवट को कोई उतराई नहीं दी, क्या दूं, मेरे पास तो कुछ है नहीं, उदासीन व्रत लेकर आया हूं, अब इसने पार लगाया है, इसको पारितोष तो मिलना चाहिए। जानकी जी राम जी के मन की बात को ताड़ गई कि राम जी के मन में संकोच है, क्या दूं, उनके पास तो कुछ है नहीं। तो हाथ में मुद्रिका थी, जानकी जी ने उतार के दे दी। कहा नहीं राम जी ने, समझ गई। तो मनोव्रतानुसारणी उसको कहेंगे कि जो मन की वृत्ति को समझकर उसके अनुसार आचरण करने लग जाए। तो हमने जो मंत्र बतलाया मनोव्रतानुसारणी पत्नी मनोरमाम देही मनोव्रतानुसारणी, मन की वृत्ति के अनुसार आचरण करने वाली पत्नी मिले इस मंत्र के जप करने से।